ये ये तो आप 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 अप आप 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 है अब बॉनिंग फ्रेंड्स गुड मॉनिंग फ्रॉम उपसी अभी उपसी में हूं और यहां से आगए की राइट शुटू करना हूं अभी सड़े पांच हुए हैं और यह सामने होटल है इसमें रुका था रात को और बस अब आगए इसमान मैंने सारा लोड गर लिया मेरी बाइक अब बस अब यहां से निकलते हैं आज खोशिश है कि सर्चु पोन जाए चलो मिलता हूं बाइक पर अभी उपसी से निकल रहा हूं रात को यहां रुकाता है यह सामने होटल है और आज कोशिश है कि सर्चु तक जाएंगा तो अगर आपने मेरे पिछले व्लोग नहीं देखे तो एक बार जागे देख सकते हो फस्ट डे मेरा पेवा से जम्मू सेकंड जम्मो से शिरी नगर थर्ड शिरी नगर से कारगिल उसके बाद कारगिल से ले फॉर डेज फिफ्ट डेज में गया था खार दूंगला नुब्रा वैली और शिक्स डेज में गया नुब्रा वैली से पैंगोंग लेक और कारू तक की प्लानिंग थी के कारू में रुकूंगा पर कारू में रूम नहीं मिला फिर मुझे थोड़ा अगे फिफ्टीन किलमिटर अगे आना पड़ा उपसी में तो रात को उपसी में मिला रुका था और अब अगरी की राइड कंटीनू कर रहा हूं और आज मुझे को लगता है कि मोसम भी थोड़ा ख्राब है पर चलो जहां तक जा सका वहां तक जाओंगा अभी टाइम साड़े पांच हुए है और सुबह सुबह बहुत बादल है और आज हावा भी ठंडी चल रही है बिल्कुल तो चलो अब भी मिलता हूं इतना अब नजारे देखो तो उपसी के बाद जो पहला विलेज आएगा वो है रूमस्ते यहां से 25 किलोमेटर है और बारिश भी शुरू हो चुकी है मुझे अपना गोप्रो उतारना पड़ेगा एक बार चलो अगे मिलता हूं अगर बारिश कम होती है तो तो फ्रेंट्स यह है भी तांगलांगला पास के करने जारा है तो नहीं पहुंचे नहीं तांगलांगला पास नहीं पहुंचे नहीं तो यहां से निच्छों की तरफ आया हूं निच्छे सड़क की खाइए लिए और बहुत ज्यादा समों पड़ी हुई है मेरे दोनों दरफ और मेरे कपड़ों पर भी समों है यह हटा हूं अभी दिमाद भी है तो बहुत जादा है इस तो बाद में उतारूँगा अभी आपके चलता हूं अभी यहां से तांगलांगला पास जो है वह लगबग 10 किलो मिटर हो रहा है तो उपर तो और ज्यादा सुनों मिलेगी तो चलते हैं अब आप अब अब हुआ है अब अब हुआ है अफ्रेंड्स बारा बच चुगे हैं और अभी भी यहां फसे हुए है अभी रास्ता उपण होगा तभी जाएंगे बहुत जादा सुनों हुई आज देखो यहां से कैसा जा रहा है यह देखो पूरे पातल है और इदर मेरे पिछे यह पूरा पहाड बरब से ढगा हुआ है तो रास्ता खुल लेगा फिर चलेंगे और अभी मैंने सोचाएगी गाड़ी से ही जाओंगा अभी मैं ट्रक में बैठा हूं और अभी से ही जाओंगा आगे देखते हैं आगे चल मुत्क झाल गे ही जाओंगे टुदार पेखते आगे पातल है और उच्छी के उाजबगा में डहाड़ी जागए जा उलता प्टुंवला श्ता इंड़र बैवजा ह है और दो सक्ता कि उड़का नगजार है इंड्या शैका श्तातभ구immungा आज बहुत ज़्यादा संओ है और बाइक बहुत ज़्यादा सिलीप कर रही थी देखो नीचे कितनी संओ है और ट्रक्स की लाइन लगी हुई है यह देखो बिल्कुल वाइट हर जगहा भी भी संओ पट रही है और मैंने बाइक अभी ट्रक में चड़ा दिये यह ट्रक क्योंकि बाइक स्लिप कर रही है आगे जा नहीं पाएगी मुझे दो बाइक मिले ट्रक दो ट्रक थे उनके पास और उन्होंने बाइक को पूरी परफ है मैं दिखाता हूँ अभी बिल्कुल ताजी सुनों पड़ी है ताजी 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 है और रास्ता बंद है अभी ओपन होगा तो आगे जाएंगी और चला भी कोई दिक्कत नहीं है मेरे को क्योंकि मेरी बाइक ट्रक के अंदर है समान मेरे सारा ट्रक में रख दिया मैंने यह रहा ट्रक बीबी जीरो थ्री बीए सिक्स जीरो एट जीरो इसमें मेरी भाईक है और मैं फिछले ट्रक में बट्था हूँ यह देखो ट्रक की लाइन और पूरा वाइडर कुछ भी दिखाई ने दे रहा है इतना जादा वाइड है सिर्भ वाइड वाइड है सब जीरो बिल्कुल ता जी और वाइस ज्बहे से स्नोग पतारी आज जोग प्ले भाई अस्काय आज हम जीड देखो लिएज हम जाइड है चैर लोड़ को जाथ दो We are heroes to night Night Feeling like a dynamite Ready to explore right up in the sky I need you to listen I need you to hear And don't show anything I've been flying from town to town From London to Taiwan I've been all around the globe Trying to protect your souls We are heroes tonight So friends This is the top view And I'm going to reach here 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 Let's see I've been flying from town to town From London to Taiwan I've been all around the globe I've been flying from town to town Trying to protect your soul Trying to protect your soul We are heroes tonight We are heroes tonight We will fly above the sky We are heroes tonight We are heroes tonight We are heroes tonight है झाल बावाण हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु कि आपके लिए फ्रेंट्स मैं अभी मुपांक से लगवाट कोटे किलो मिटर बस एगंटे बांक बहुन जाओंगो और यह मेरे पिछे ट्रक खड़ा है इसमें आयोगा और भाइक मेरी सब्सक्राइब अब अब जाए प्रॉण चल रही है यहां तो अब बॉणिंग फ्रॉंग फ्रॉंग सब्सक्राइब रात को यहां पहूंचे थे काफी लेट होगे लगब दस बजे पहुंचे फिर खाना खाया और अब यहां सीजन की भी कमी है बहुत और टेंपरेचर भी माइनस में है अभी बस यहां से निकलेंगे और उसके बाद जाएंगे भी कि टांडी टांडी जाकी मैं अपनी बाइक ले लूँगा और खुद अपनी बाइक पर जाओंगा अगए क्योंकि वहां से रोड ठीक है यहां के एक बार नजारा देखो कैसा है तो यह यहां का नजारा बस धूप निकलने वाली अभी और रास्ते में रोड बहुत ज्यादा खराब था थोड़ा नहीं बहुत ज्यादा खराब था सड़क तो है यह नहीं रास्ते में लगबख 60 किलो मीटर बहुत ज्यादा रोड खराब था थोड़ा ठीक है यहाँ से हमाचल शुरू होता है और अबो ही बस थोड़ धेर में निकलते हैं यहाँ वह पिछे रास्ता है उदर गाड़ियां खड़ी है वह लेका बोर्डर है उदर और यहां पर जो मेरे पास है इतर यह माचल का बोर्डर है यहां से अभी क्रोस करेंगे अग्या और में बाइक दिखाता हो आपको अपनी कहा खड़ी थी मेरे भाइक तो यह खड़ी है इसको बांदा हुआ यह जीजे और यह मरे बैग भी पड़े है तिन्नो है अभी कि इसन की कमी बहुत जादा है थोड़े देर में सांस फूलने लगती है कुछ भी करो दो अगर थोड़े देर चलोगे तब भी सांस फूलती है और इससे अगे ठीक है कि 60 किलो मेटर के बाद थोड़ा ठीक आजेगा और आज कोशिश है कि मनाली पहुंच जेंगे 200 किलो मेटर है यहां से